ठाकुरों ने भरी हुंकार, अब मोदी तेरी खैर नहीं। bjp को हराने का ठाकुरों ने लिया संकल्प। bjp से बेहद नाराज है क्षत्रिय समाज। नमस्कार, मैं आराधना। आज की स्पेशल रिपोर्ट में हम बात करेंगे bjp से ठाकुरों की नाराजगी की। ठाकुरों की नाराजगी ने खेल कर दिया है। कई ऐसी सीटें जिसे bjp आसानी से जीता हुआ मानकर चल रही थी, अब वोटिंग के बाद कहा जा रहा है कि मामला फंस गया है। इन सीटों पर इंडिया गठबंधन भारी पड़ गया है। पश्चिमी यूपी के ठाकुर बाहुल्य गांवों में बेहद कम वोट पड़े हैं, जिससे साफ हो गया है कि ठाकुरों ने वोट या तो डाले नहीं या फिर शायद bjp को हराने वाले उम्मीदवार को दे दिए हैं। पूरे पश्चिमी उत्तर प्रदेश में इस समय क्षत्रिय समाज की महापंचायतें चल रही हैं। महापंचायतों में ऐलान किया जा रहा है कि जो भी उम्मीदवार bjp को चुनाव हराएगा उसे ही ठाकुरों का वोट जाएगा। क्षत्रिय समाज पहले से ही bjp से नाराज था और इस नाराजगी को मोदी सरकार के मंत्री और गुजरात की राजकोट सीट से उम्मीदवार परसोत्तम रूपाला ने और बढ़ा दिया है। रूपाला के बयान का गुजरात के साथ ही पूरे भारत में क्षत्रिय समाज जबरदस्त विरोध कर रहा है। उन्होंने bjp को चेतावनी दी थी कि वो रूपाला का टिकट काट दे, लेकिन रूपाला के टिकट कटने से कहीं पाटीदार नाराज ना हो जाए, इसलिए bjp ने रूपाला का टिकट नहीं काटा। लेकिन इसका नुकसान पूरे देश में bjp को होता दिखाई दे रहा है। राजस्थान, यूपी में तो bjp कुछ ज्यादा ही परेशानी में दिखाई दे रही है। दावा किया जा रहा है कि राजस्थान की बारह और यूपी की आठ सीटों पर पहले चरण में वोटिंग हुई है, जहां ठाकुरों की नाराजगी ने बड़ा खेल कर दिया है। जिसके बाद अब PM Modi और Amit Shah दोनों को ही ठाकुर समाज को मनाने के लिए मैदान में उतरना पड़ गया है। लेकिन ये साफ हो गया है कि अब बहुत देर हो चुकी है। क्षत्रिय समाज bjp से बदला लेने की तैयारी में दिखाई दे रहा है। क्षत्रियों की महापंचायत में अब रोटी पलटने की बात होने लगी है। दस साल से केंद्र में मोदी सरकार रही, उसे अब पलटने का बीड़ा क्षत्रियों ने उठा लिया है। क्षत्रियों की महापंचायत का एक वीडियो इस समय जमकर वायरल हो रहा है, जिसमें bjp को सबक की बात कही जा रही है।
राजपूत सरदार साहिबान, बुजुर्गवार साथियों, दोस्तों और खास तौर पे युवा साथियों, क्योंकि जो गुजर चुकी गुजर चुकी, भविष्य आपका है। आपने कहा सूक्ष्म में बोलिए। आज हमारे राजनीतिक गुरु माननीय चंद्रशेखर जी की जयंती है। चंद्रशेखर जी एक बात कहते थे कि जो बात पांच मिनट में नहीं कही जा सकती है वो पचास मिनट में भी नहीं कही जा सकती है, और जिसे समझनी होगी वो समझ लेगा। राजनीति का मूल मंत्र है कि वह रोटी उलट पुलट के सेकनी चाहिए। अगर आप उलट पुलट के रोटी नहीं सेकते तो जल जाती है। आपकी जल गई, आपने समर्थन नहीं किया, आपने समर्पण कर दिया।
आपके पास इतने बड़े नेता थे, उन बिरादरियों के पास नेता नहीं थे, आपके पास बड़े बड़े नेता थे, चंद्रशेखर थे, वी पी सिंह थे, अर्जुन सिंह थे, भैरव सिंह शेखावत थे। दूसरों को तो डांटले से काम चलाना पड़ता है, आपके पास बड़े बड़े नेता थे। आपके पास भाई चंद्रशेखर जैसा नेता, इंदिरा गांधी से आंख मिलाने वाला नेता, पैदल चलने वाला नेता, खटाना साहब, तोमर साहब मौजूद है, पैदल चले थे साथ में, ऐसा नेता आकार में, प्रकार में, संस्कार में, व्यवहार में, संस्कृ संस्कृति में, हिम्मत में, मेधा में, हर चीज में गजब का नेता, उसके घुटने बराबर नहीं है जो आज नेता बैठे हैं। हमारी गलती क्या थी? हम बोले मोदी मोदी, हमने सड़ों खुद अपनी कबर खोद दी, खोद दी, खोद दी। हमारी गलती यह है। लेकिन ये कौम वो है, गलती कहां हो गई? अगर हम आसमान पे बिठाना जानते हैं, अगर हम अर्श पे बिठाना जानते हैं, तो हम जमीन पे गिराना भी जानते हैं। जिन हाथों में शक्ति भरी है राज तिलक देने की, उन्हीं हाथों में ताकत है सर उतार लेने की। ये वो बिरादरी है जो महाराणा प्रताप को नेता मानती है, घास की रोटी खाने वाले, जमीन पे सोने वाले को नेता मानती है। ये जुल्फों में जन्नत तलाशने वालों को नेता नहीं मानती। इसलिए हमसे गलती क्या हुई? और एक बात बहुत सीधी सी कि देखो भाई, मैं कोई शपथ नहीं कराने वाला, लेकिन अगर जिंदा हो तो जिंदा दिखना चाहिए, और अगर राजपूत हो तो अपनी बात पे टिकना चाहिए। क्योंकि जो अपनी भाई देखो बात का नहीं वो अपने बाप का नहीं, और जो अपने बाप का नहीं वो राष्ट्र का क्या होगा। हमें कोई राष्ट्रवाद ना समझाए। हमारे हर गांव में शहीद है, हमारे घर में हर घर में फौजी है, हमारे हर घर में शहीद है, और हमारे हर गांव में शहीद द्वार है। ये राष्ट्रवाद हमको ना समझाया जाए। अगर मेरे दादा सेकंड वर्ल्ड वॉर में लड़ रहे थे, हमारे ताऊ जी इकहत्तर के शहीद थे, तो हिमांशु सिंह भी निन्यानवे का कारगिल का लड़ा हुआ आदमी है। हमको राष्ट्रवाद मत समझाइए। हमारी गलती कहां हुई? हमारी गलती यहां हुई कि हमारा बड़ा बुजुर्ग, हमारे जो साथी थे, हमारे यहां तो मुसलमान भी परवेज तोमर लिखता है, जाहिद गहलोत लिखता है, सिसोदिया लिखता है, गोत्रों में शादी करता है, राम राम कहता है। हमें राम ना समझाइए, हमें ना समझाइए जो राम को लाए हैं। अरे राम तो सबको लाया, तुम राम को क्या लाओगे? और राम वाले तो हम हैं। राजपुताना राइफल्स का तो यही है, राजा रामचंद्र की है। तो भाई तुम्हारी जय कर देंगे फिर ठीक से, और अब की बार जय कर ही देंगे ठीक से। इसलिए अपनी बात पे टिकना, अपनी बात पे टिकना, क्योंकि प्रजातंत्र चुनाव से चलता है और मौके पे मार्के पे चूका हुआ आदमी, मौके का चूका हुआ सिकंदर और डाल का चूका हुआ बंदर, माफ करना, कहीं के नहीं रहते।
मुद्दे नीति से निपटते हैं, राजनीति से निपटते हैं, कुछ कूटनीति से भी निपटते हैं। हमें हालांकि कूटनीति नहीं आती है, हम लोग सीधी सीधी बात करने वाले आदमी हैं। तो एक बात कह रहा हूं, वो बार बार योगी जी के वो कर रहे हैं। भाई राजस्थान से एक नारा चला था, वो गलती थी हमारी। भाई प्रताप सिंह जी कालवी जी, दादा लोकेंद्र सिंह कालवी जी संस्थापक संरक्षक करनी सेना, उनके सुपुत्र यहां पधारे हुए। एक नारा राजस्थान में चला था कि भाई मोदी तुझसे बैर नहीं, वसुंधरा तेरी खैर नहीं। वो भी हमारी गलती थी। आज उत्तर प्रदेश से एक नारा चला है, योगी तुझसे बैर नहीं, मोदी तेरी, योगी तेरे से बैर नहीं, मोदी तेरी। तो मेरे से एक पत्रकार पूछ रहा था, मैंने एक बात कही और उसी के साथ बात खत्म करूंगा। मैंने ये बात कही थी कि भाई अगर योगी को बचाना है तो चौबीस में मोदी को डुबाना है। और ये चीज एक एक्सपेरिमेंट हुआ, उन्होंने ये कहा, दिमाग लगाया कि किस तरीके से बिना मुसलमान के सरकार बनाई जा सकती है। उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया और चौदह में उन्होंने बिना मुसलमान के पूर्ण बहुमत की सरकार बना ली। इनके हौसले बढ़ गए। इन्होंने, मैं किसी जात की नहीं कहता, लेकिन हम सर्व समाज की कहते हैं और फौजी हैं, हम देश के लिए लड़ते हैं। इन्होंने हरियाणा में एक एक्सपेरिमेंट किया कि क्या जात के बगैर सरकार बनाई जा सकती है, इन्होंने बना ली, इनके हौसले बढ़ गए। अब एक्सपेरिमेंट उत्तर प्रदेश में यह हो रहा है क्या राजपूत के बगैर, क्षत्रिय के बगैर सरकार अस्सी जीती जा सकती है या नहीं। अस्सी जीतने दोगे? देखो भाई, जाटों ने जवाब दे दिया है ना, जो गांडा हो गांडा भाई, हम तो गांडे वाले, जो हमें कहते घोड़ी बछड़े वाले भाई छोले छोले है ना, जो क्या हम इन्हें कहते मुआवजे मुआवजे, जो मुआवजे वाले हमारे रिश्तेदार। तो क्या है, एक बात है कि भाई गांडा जो है जब पी ले ना तो ही रस दे, तो जो गांडा पी लेगा वो रस ले लेगा। जाटों ने रस ले लिया, हमने जाटों से सीख लिया कि भाई हम भाजपा को पेल देंगे और रस ले लेंगे, जो पेल लेगा वो रस लेगा। जय हिंद। योगी को भी बचाना है तो अरे जोर से बोलो, और फौज हो तो फौज की तरह बात करो। वो नारा जिसे हिंदुस्तानी फौज पसंद करती है और एकमात्र नारा है, उसकी आदत डालो, जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद। बहुत बहुत शुक्रिया।